आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह आप क्लास, ट्रेनिंग या फिर ऑनलाइन इवेंट को रिकॉर्ड कर सकते हैं बिना किसी की परमिशन के, चाहे वो event, class, training Google Meet पर हो, जूम पर हो, वेबएक्स पर हो या फिर किसी भी और प्लेटफॉर्म पर हो। रिकॉर्डिंग के लिए सबसे पहले आपको एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है जिसका नाम है OBS। OBS एक फ्री सॉफ्टवेयर है जिसके ज़रिए आप कंप्यूटर में कुछ भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसे यहाँ से डाउनलोड कीजिए और इंस्टॉल कीजिए। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि क्या करना है, कैसे करना है और क्यों करना है। तो OBS install हो चुका है। इससे पहले हम OBS की सेटिंग करें, उससे पहले हम जानेंगे कि हमें किसी भी ऑनलाइन क्लास में, मीटिंग में, ट्रेनिंग में या फिर ऑनलाइन इवेंट में रिकॉर्ड क्या करना होता है। पहले नंबर पर हमें रिकॉर्ड करनी होती है प्रेजेंटेशन या फिर वीडियो जो कि हमें दिखाई जा रही है। दूसरे नंबर पर हमें रिकॉर्ड करनी होती है खुद की आवाज़ जो भी हम मीटिंग के अंदर बाकी लोगों को बोल रहे हैं। और तीसरे नंबर पर हमें रिकॉर्ड करनी होती है मीटिंग की आवाज़। मीटिंग की आवाज़ का मतलब है जो भी टीचर हैं या ट्रेनर हैं उनकी आवाज़ को रिकॉर्ड करना, और जो भी उन्होंने अगर कोई वीडियो दिखाई है तो उस वीडियो की आवाज़ भी हमें रिकॉर्ड करनी है। इन तीनों की सेटिंग्स OBS में अलग-अलग होती है। अब OBS को ओपन करें। अब यहाँ नीचे देखिए छोटी सी विंडो है जिस पर लिखा है सोर्स विंडो। सबसे पहले हम डिस्प्ले को रिकॉर्ड करेंगे। उसके लिए हम प्लस के निशान के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ हम सिलेक्ट करेंगे डिस्प्ले कैप्चर और ओके प्रेस करेंगे, ओके प्रेस करेंगे। दूसरा, हमें अपनी आवाज़ भी रिकॉर्ड करनी है, उसके लिए हमें माइक्रोफोन ऐड करना है। तो अब हम प्लस के निशान के ऊपर दोबारा से क्लिक करेंगे। यहाँ सिलेक्ट करेंगे ऑडियो इनपुट कैप्चर, ओके। यहाँ से माइक्रोफोन को सिलेक्ट करेंगे और ओके प्रेस करेंगे। अब हमें मीटिंग की आवाज़ रिकॉर्ड करनी है। मीटिंग की आवाज़ जाती है डायरेक्टली स्पीकर्स में, तो हम क्या करेंगे, इंटरनली स्पीकर्स की आवाज़ को रिकॉर्ड करेंगे। उसके लिए दोबारा से प्लस पर क्लिक करेंगे। यहाँ हम सिलेक्ट करेंगे ऑडियो आउटपुट कैप्चर, ओके। अब यहाँ से अपने स्पीकर्स को सिलेक्ट करेंगे और ओके प्रेस करेंगे। तो हमारी किसी भी ऑनलाइन ट्रेनिंग, इवेंट या क्लास को रिकॉर्ड करने के लिए सेटिंग्स हो गई है। अब ये सेटिंग्स हमें बार-बार नहीं करनी, हमने एक बार सेटिंग कर दी है, ये सेटिंग OBS में सेव हो जाएगी। तो रिकॉर्डिंग के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ राइट साइड में जाएंगे, स्टार्ट रिकॉर्डिंग के ऊपर क्लिक करेंगे और OBS को मिनिमाइज कर देंगे।
OBS को मिनिमाइज करने के बाद आप कोई भी ऑनलाइन क्लास अटेंड कीजिए, कोई ऑनलाइन ट्रेनिंग अटेंड कीजिए, कोई भी लाइव इवेंट को आप अटेंड कीजिए ऑनलाइन, वो सब रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाएगा। और जैसे ही आपका इवेंट फिनिश होता है, आपकी क्लास ख़त्म होती है, आपकी ट्रेनिंग ख़त्म होती है, तो आपने दोबारा से OBS को ओपन करना है और स्टॉप रिकॉर्डिंग के ऊपर प्रेस करना है। अब रिकॉर्डिंग को ओपन करने के लिए आप ऊपर फाइल में जाएंगे, यहाँ शो रिकॉर्डिंग के ऊपर क्लिक करेंगे तो जो भी लास्ट फाइल आप देखेंगे वो आपकी लेटेस्ट रिकॉर्डिंग होगी। अब यहाँ से रिकॉर्डिंग कॉपी कीजिए या फिर कट कीजिए और जहाँ भी आप सेव करना चाहते हैं वहाँ पर इसको पेस्ट कर दीजिए और इसका नाम चेंज कर दीजिए।